Corona काल में कोरोना से बचने के लिए सभी ने वैक्सीन लगवाई, लेकिन अब वही वैक्सीन सबकी चिंता की वजह बन गई। दरअसल ऑक्सफोर्ड AstraZeneca Covid vaccine को लेकर एक बड़ी खबर सामने आई। इसे बनाने वाली AstraZeneca ने यूके हाई कोर्ट में दिए गए अपने अदालती दस्तावेज में पहली बार माना है कि उसकी covid19vaccine से टीटीएस जैसे साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। बता दें, AstraZeneca वैक्सीन को कई देशों में covishield नाम के तहत बेचा गया था। टीटीएस शरीर में खून के थक्के जमाने की वजह बनती है। बॉडी में ब्लड क्लोट बनाने के चलते व्यक्ति को ब्रेन स्ट्रोक, कार्डियक अरेस्ट होने की खदशात बढ़ जाती है। इसके अलावा ये सिंड्रोम बॉडी में प्लेटलेट्स गिराने का एक कारण भी बन सकती है। बता दें, AstraZeneca कंपनी को क्लास एक्शन मुकदमे का सामना करना पड़ रहा है। इस मुकदमे को जेमी स्कॉट नाम के एक शख्स ने दायर किया, जो अप्रैल 2021 में यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड के साथ मिलकर बनाई गई AstraZeneca वैक्सीन लेने के बाद ब्रेन डैमेज का शिकार हुए थे। इसके अलावा कई अन्य परिवारों ने भी अदालत में इसको लेकर शिकायत की कि वैक्सीन लेने के बाद उन्हें इस साइड इफेक्ट्स का सामना करना पड़ा। अब ये परिवार वैक्सीन को लेकर हुई परेशानियों के लिए मुआवजे की मांग कर रहे हैं। सेफ्टी इश्यूज के चलते AstraZeneca ऑक्सफोर्ड वैक्सीन अब यूके में नहीं दी जाती। अब जब कंपनी ने इस वैक्सीन से होने वाले साइड इफेक्ट्स को स्वीकार कर लिया, तो इससे प्रभावित होने वाले व्यक्ति और परिवार के लोग वैक्सीन से होने वाले साइड इफेक्ट्स के लिए उचित मुआवजे की मांग कर रहे हैं। हालांकि वैक्सीन से होने वाले साइड इफेक्ट्स को स्वीकार करने के बाद भी कंपनी इससे होने वाली बीमारियों या बुरे प्रभाव के दावों का विरोध कर रही है। ऐसी और खबरों के लिए देखते रहिए the Nagari news. मैं शेख जूही।